Hello friends, welcome back to my channel technical show time. Friends, आज के इस वीडियो में हम Unboxing करेंगे, Review करेंगे एक 124 inch original grey motorised wireless remote control operated projector screen का, जो कि काफ़ी बढ़िया Picture Quality देती है। ग्रे स्क्रीन में बेटर कॉन्ट्रास्ट इशू देखने को मिलता है, बेटर Picture Quality देखने को मिलती है, विविड कलर देखने को मिलते हैं व्हाइट स्क्रीन के कंपैरिजन में। तो चलिए पहले कर लेते हैं इसकी Unboxing, देख लेते हैं कि इसके बॉक्स में हमें क्या-क्या मिल जाता है। उसके बाद इसका Picture Quality Test भी करके देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारे पास में ये दो और PROJECTOR SCREEN आ चुकी हैं और ये दोनों ही screen motorised wireless remote control operated projector screen है। यहाँ पर जो ये फर्स्ट वाली स्क्रीन है तो ये नाइन इंटू फाइव फीट के साइज़ में मिलती है, जिसमें डायगनली 124 इंच का स्क्रीन साइज़ बनता है। और जो ये दूसरी स्क्रीन है तो ये सिक्स इंटू फोर फीट में मिलती है, जो कि 84 इंच डायगनली स्क्रीन साइज बनता है। ये जो फर्स्ट वाली स्क्रीन है जो कि नाइन इंटू फाइव फीट यानी कि 124 इंच के साइज में मिली है, तो ये ग्रे स्क्रीन है, ओरिजिनल ग्रे फैब्रिक इसमें लगाई गई है। ये जो स्क्रीन है जो कि 84 इंच में है तो ये वाइट स्क्रीन है और ये जो है ग्रे स्क्रीन है। तो आज के इस वीडियो में हम Unboxing करेंगे और टेस्ट करेंगे इस 124 इंच स्क्रीन साइज का, जो कि ग्रे फैब्रिक में हमें मिली है। बाकी जो ये दूसरी स्क्रीन है उसे दूसरे वीडियो में दिखाएंगे। तो फ्रेंड्स, ये काफ़ी बढ़िया तरीके से हमें बबल रैप में पैक होकर मिलती है। तो चलिए फटाफट से इसको ओपन कर लेते हैं।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये टेलॉन ब्रांड की PROJECTOR SCREEN है, मोटराइज्ड वायरलेस इस पे मेंशन किया गया है और कस्टम मेड पे यहाँ पर टिक लगा हुआ है। तो नाइन इंटू फाइव के साइज में मिली है, जो कि डायगनली 124 इंच का स्क्रीन साइज बनेगा और स्टैंडर्ड साइज इसका 120 इंच का आता है, तो वो भी नाइन इंटू फाइव ही होता है, लेकिन उसमें कुछ इंचेस कम होते हैं। तो आप चाहें तो कस्टम मेड 124 इंच में बनवा सकते हैं, बाकी आप स्टैंडर्ड साइज में 120 इंच में ले सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, स्क्रीन के बॉक्स में हमें स्क्रीन के साथ में एक अटैच्ड मैनुअल रिमोट कंट्रोल मिल जाता है। इससे आप कर सकते हैं, इससे स्टॉप कर सकते हैं और इससे यहाँ पर डाउन कर सकते हैं। और इसमें एक हमें इसकी पावर कॉर्ड भी मिल जाती है, 1.5 मीटर की इसकी पावर कॉर्ड है ये। तो उसके साथ में वायरलेस रिमोट कंट्रोल भी दिया गया है, तो ये यहाँ पर काफ़ी अच्छी बात है। तो इसमें वायरलेस रिमोट कंट्रोल को होल्ड करने के लिए इसका होल्डर भी हमें मिल जाता है। आप यहाँ पर देखेंगे लाइट ब्लिंक कर रही है, इसका मतलब है इसमें बैटरी ऑलरेडी लगी हुई है। तो बाई चांस अगर ये रिमोट कंट्रोल ख़राब हो जाता है तो आप जो है ये रिमोट कंट्रोल मैनुअल वाला भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो ये इसमें काफ़ी अच्छी बात दी गई है कि दो दो रिमोट कंट्रोल आपको इसके साथ में मिल जाते हैं, तो कोई भी परेशानी I think नहीं आनी चाहिए।
तो फ्रेंड्स, जो स्क्रीन है वो मैंने यहाँ पर इंस्टॉल कर दी है और काफ़ी इजी था इसको इंस्टॉल करना। यहाँ पे आप इसका ब्रांड नेम देख सकते हैं, तो ये टेलॉन ब्रांड की है।
और यहाँ पर देखेंगे तो इसका ये मैनुअल रिमोट कंट्रोल है और एक इसका ये वायरलेस रिमोट कंट्रोल है। तो इसमें भी हमें सेम फीचर्स मिल जाते हैं, स्टॉप अप डाउन, और इसमें भी हमें स्टॉप अप डाउन के बटन्स मिल जाते हैं। तो चलिए इसको मैं आपको ऑपरेट करके दिखाता हूं कि किस तरीके से ये वर्क करता है। तो फ्रेंड्स आप देखेंगे मेरे पास में इसका ये वायरलेस रिमोट कंट्रोल है और इसका जो ये डाउन बटन है तो इसको मैं प्रेस करता हूं तो स्क्रीन वहां से बाहर आना शुरू हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं कि स्क्रीन जो है वो यहाँ पर बाहर आ रही है और ये ग्रे स्क्रीन है और काफ़ी अच्छी फैब्रिक है इसकी, काफ़ी बढ़िया Picture Quality इस पर मिलती है। मैंने ऑलरेडी इसको टेस्ट करके देख लिया है, उसके बाद ही ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। अब जैसे ये स्क्रीन निकल रही है, मैं चाहता हूँ कि इतनी ही स्क्रीन बाहर रहे, तो यहाँ पर जो ये स्टॉप का बटन इसमें दिया गया है मिड में, तो इसको मैं प्रेस करूँगा और ये यहाँ पर स्क्रीन बाहर आना स्टॉप हो जाती है। फिर से अगर इसे मैं अप करना चाहता हूँ तो ये फिर से यहाँ पर अप हो जाएगी। तो आप यहाँ पर देखेंगे कि स्क्रीन जो है वो अंदर फोल्ड होती जा रही है, तो इसको मैं फिर से ही बाहर निकाल लेता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो ये स्क्रीन है वो पूरी बाहर आ चुकी है और ये ऑटोमेटिक स्टॉप हो जाती है। जब इसको हम फोल्ड करते हैं और जब पूरी फोल्ड हो जाती है तो ये ऑटोमेटिक स्टॉप हो जाती है, और जब ऊपर से हम इसको बाहर निकालते हैं रिमोट से तब भी ये ऑटोमेटिक स्टॉप हो जाती है। यहाँ पर जो ऊपर आप ब्लैक पोर्शन इसमें देख रहे हैं, जो ब्लैक बॉर्डर देख रहे हैं ऊपर के पोर्शन में, तो ये हमें करीब सेवन इंच का ब्लैक बॉर्डर दिया गया है और दोनों साइड में भी हमें यहाँ पर वन पॉइंट फाइव फाइव इंच का ब्लैक बॉर्डर इसमें मिल जाता है और बॉटम में भी हमें यहाँ पर आपको जो ब्लैक बॉर्डर मिल जाता है। और यहाँ पर हमें इसमें एक मेटल का पाइप ये मिल जाता है और काफ़ी हैवी ये पाइप है ताकि ये स्क्रीन जो है वो पूरी स्ट्रेच्ड रहे और इसमें कोई भी रिंकल्स वगैरह हमें दिखाई ना दें। तो बहुत ही स्मूथ स्क्रीन है ये और कहीं पर भी इसमें कोई रिंकल्स नज़र एकदम नहीं आ रही है और एकदम क्लीन एंड क्लियर बिल्कुल स्क्रीन है। तो यहाँ पर जिस तरीके से ये वायरलेस रिमोट वर्क करता है, सेम टू सेम यहाँ पर जो इसका ये मैनुअल रिमोट कंट्रोल है वो भी वर्क करता है। तो अगर इसमें भी मैं आपका बटन प्रेस करूँगा तो यहाँ पर जो है ये स्क्रीन ऊपर होना शुरू हो जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि स्क्रीन जो है वो ऊपर जा रही है और यहाँ पर रिमोट में अगर मैं स्टॉप का बटन प्रेस करता हूँ तो ये इस तरीके से स्टॉप भी हो जाती है और फिर से इसे मैं यहाँ पर डाउन ला सकता हूँ। तो यहाँ पर इसका मैनुअल और जो वायरलेस रिमोट कंट्रोल है वो बिल्कुल सेम तरीके से वर्क करता है। अब यहाँ पर देखेंगे ऊपर जो सेवन इंच का ब्लैक बॉर्डर दिया गया है उतना हमें नहीं चाहिए, हमें चारों साइड में बराबर ही बॉर्डर चाहिए। तो मैं इसको थोड़ा सा अप कर सकता हूँ और इसको स्टॉप कर देंगे तो चारों साइड से जो बॉर्डर है वो ब्लैक बॉर्डर वो बिल्कुल एग्जैक्ट बराबर हो जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स अब इसका Picture Quality Test करके देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने प्रोजेक्टर ऑन कर दिया है और काफ़ी अच्छी Picture Quality यहाँ पर हमें दिख रही है, जबकि साइड में यहाँ पर एक 25 वॉट की ट्यूबलाइट भी ऑन है और उसके बाद भी यहाँ पे हमें काफ़ी कलर वगैरह थोड़े से बेटर नज़र आ रहे हैं, जो कि वाइट स्क्रीन में हमें नज़र नहीं आते हैं। थोड़ा सा देखिए मैं लाइट ऑफ करके आपको दिखाता हूं तो कलर वगैरह थोड़े से और यहाँ पे अच्छे हो जाएंगे। तो यहाँ पर आप देखेंगे जो कॉन्ट्रास्ट रेशियो है वो काफ़ी बढ़ जाता है, ब्लैक लेवल भी यहाँ पे काफ़ी इंक्रीज हो जाता है। तो फिर से मैं लाइट एक बार ऑन कर देता हूँ। तो कहने का मतलब ये है कि ग्रे स्क्रीन पे लाइट ऑन करने के बाद भी काफ़ी अच्छी Picture Quality दिखाई देती है। तो चलिए अब इसमें कुछ प्ले करके देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं कि साइड में जो है लाइट अभी भी यहाँ पर ऑन है और उसके बाद भी हमें यहाँ पर काफ़ी बढ़िया Picture Quality मिल रही है, ब्राइटनेस भी अच्छी मिल रही है, कलर वगैरह भी हमें काफ़ी बेटर दिख रहे हैं वाइट स्क्रीन के कंपैरिजन में। वाइट स्क्रीन पे जब कोई मूवीज वगैरह हम प्ले करते हैं लाइट ऑन करके तो बिल्कुल वॉश आउट सी पिक्चर नज़र आती है, लेकिन इस स्क्रीन पे काफ़ी बढ़िया Picture Quality हमें लाइट ऑन करने के बाद भी नज़र आ रही है। अब चलिए यहाँ पर मैं लाइट ऑफ करके भी आपको दिखा देता हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैंने लाइट ऑफ कर दी है और उसके बाद में भी हमें यहाँ पे काफ़ी बढ़िया Picture Quality दिख रही है। कॉन्ट्रास्ट रेशियो यहाँ पर काफ़ी इंक्रीज हो गया है, ब्लैक लेवल भी यहाँ पे काफ़ी बढ़िया हो चुका है, कलर यहाँ पे काफ़ी विविड नज़र आ रहे हैं। वाइट स्क्रीन में एक्चुअली जो कलर वगैरह नज़र आते हैं थोड़े से वॉश आउट कलर होते हैं, थोड़े से डल कलर होते हैं, थोड़े से कह सकते हैं कि उन कलर में शाइनिंग नहीं होती है, स्पार्कल नहीं होती है, लेकिन यहाँ पर काफ़ी शाइनिंग के साथ में हमें कलर नज़र आ रहे हैं। जैसे कि मोस्टली हम एलईडी टीवी वगैरह देखते हैं तो उस टाइप के कलर हमें थोड़े इस टीवी में दिख रहे हैं। इसके व्यू एंगल के बारे में अगर बात करें तो इसके व्यू एंगल काफ़ी बढ़िया हैं, जो कि रिफ्लेक्टिव ग्रे स्क्रीन मैंने परचेस की थी तो उसमें 10 डिग्री के एंगल से ही व्यू एंगल ख़राब हो जाते थे। वाइट स्क्रीन के कंपैरिजन में डेफिनेटली थोड़े से व्यू एंगल इसमें कम है, लेकिन एटलीस्ट यहाँ पे आपको 160 डिग्री तक व्यू एंगल मिल जाते हैं। तो देखेंगे कि बिल्कुल मैं साइड में आ चुका हूँ, उसके बाद भी यहाँ पे Picture Quality जो है कलर वगैरह सब एकदम परफेक्ट हमें नज़र आ रहे हैं। तो ये लेफ़्ट साइड में मैं गया था और राइट साइड से भी आपको मैं दिखा देता हूँ। तो इस टाइम मैं राइट साइड में भी बिल्कुल एंगल से आ चुका हूँ एकदम। तो आप देखेंगे कि यहाँ पर भी हमें फिर भी काफ़ी बढ़िया कलर वगैरह देखने को मिल रहे हैं। तो इस स्क्रीन में व्यू एंगल भी काफ़ी बढ़िया है, कॉन्ट्रास्ट रेशियो काफ़ी बढ़िया है और काफ़ी बढ़िया Picture Quality इसमें हमें मिल रही है। एक बार फिर से मैं आपको लाइट ऑन करके दिखा देता हूँ।
तो आप देख सकते हैं कि लाइट ऑन करने के बाद भी हमें यहाँ पे काफ़ी अच्छी Picture Quality दिख रही है और कलर वगैरह में काफ़ी शाइनिंग हमें यहाँ पे नज़र आ रही है। तो फ्रेंड्स, इस स्क्रीन का Picture Quality Test तो आपने देख ही लिया है। मेरे पास में एक 120 इंच की ग्रे स्क्रीन और भी है। ग्रे स्क्रीन की वो दूसरी वैरायटी है। ग्रे स्क्रीन की कई सारी वैरायटी आती हैं, अलग-अलग फैब्रिक आती हैं। तो एक यहाँ पर ये फैब्रिक आप देख सकते हैं, ये और स्क्रीन है मेरे पास में और इस पर मेंशन किया गया है three D glass fabric projection screen. तो ये बेसिकली इसमें थोड़े से स्पार्कल से नज़र आते हैं और ये थ्री डी भी सपोर्ट करती है ये स्क्रीन। तो मुझे पहले लग रहा था कि ये इस पर ग्रे कलर का पेंट किया हुआ है, लेकिन वो एक्चुअल में पेंट नहीं है, वो ओरिजिनल फैब्रिक ही है। लेकिन इसमें थोड़े से पिक्सल से हमें नज़र आते हैं, जैसे कि फुल एच डी टीवी हम देखते हैं उसके पिक्सल हमें नज़र आते हैं और एक फोर के टीवी के पिक्सल हमें नज़र नहीं आते हैं। तो ये जो मेरे बैक साइड में स्क्रीन लगी हुई है, जो कि Picture Quality Test मैंने आपको दिखाया है, तो इसे आप एक फोर के स्क्रीन मान सकते हैं, क्योंकि इसमें बिल्कुल स्मूथ मैट कलर का ग्रे दिया गया है, जिसमें बिल्कुल स्मूथ पिक्चर आपको मिलती है। लेकिन ये दूसरी जो ग्रे है तो इसमें थोड़े से पिक्सल हमें नज़र आते हैं। तो चलिए इसका मैं थोड़ा सा आपको दिखा देता हूँ इस दूसरी ग्रे स्क्रीन का। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये दोनों ग्रे स्क्रीन मैंने लगाई हुई हैं। ये जो स्क्रीन है तो ये टेलॉन ब्रांड की 124 इंच की स्क्रीन है और ये एक 120 इंच की स्क्रीन है और दोनों ही motorised remote control operated screen है। वैसे तो फ्रेंड्स ये दोनों ही स्क्रीन ग्रे कलर की हैं, लेकिन इनकी जो Picture Quality है उनमें काफ़ी फ़र्क है। थोड़ा सा मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ। जैसे कि इसकी फैब्रिक अगर हम देखेंगे, इसकी फैब्रिक में काफ़ी स्मूथनेस यहाँ पर दी गई है। कोई भी पिक्सल आपको यहाँ पर नज़र नहीं आएगा पिक्सल टाइप का इसकी स्क्रीन में। तो देखेंगे ये मैट ग्रे में आती है और काफ़ी स्मूथनेस है इसकी स्क्रीन में और काफ़ी जो Picture Quality है वो भी इसकी काफ़ी बढ़िया है। और इसकी अगर फैब्रिक में आपको दिखाऊं तो यहाँ पर आप देखेंगे तो छोटे-छोटे डॉट्स से हमें नज़र आएंगे, जिससे कि Picture Quality है वो थोड़ी सी बेकार सी लग रही है। जो पिक्सल से नज़र आ रहे हैं ऐसा लगता है कि जैसे कि इस पर पेंट किया हुआ है ग्रे कलर का, बट ये एक्चुअली पेंट नहीं है, ये इस टाइप की भी ग्रे स्क्रीन आती है। Picture Quality इसमें बिल्कुल भी अच्छी नहीं दिख रही थी। तो अगर दूर से देखेंगे इस पर तो काफ़ी बढ़िया Picture Quality दिखाई देगी इस पर भी, लेकिन ये होम पर्पज़ के लिए नहीं है, जहाँ पर थोड़ा एरिया हमारे पास में कम होता है। तो ये जो स्क्रीन है इसकी Picture Quality में काफ़ी फ़र्क है, काफ़ी शाइनिंग दिखती है इसके कलर क्वालिटी में और काफ़ी विविड कलर हमें इसमें नज़र आते हैं, लेकिन इसमें उतने मुझे देखने को नहीं मिले।
तो फ्रेंड्स, अभी आपने इस ग्रे स्क्रीन का Picture Quality Test तो देख ही लिया है और एक दूसरी ग्रे स्क्रीन के साथ में भी इसका कंपैरिजन देख लिया है। मुझे लगता है कि तीनों ही स्क्रीन में सबसे बेस्ट जो Picture Quality है वो इसी ग्रे स्क्रीन में मिलती है। काफ़ी स्मूथ Picture Quality हमें इसमें मिलती है, कॉन्ट्रास्ट रेशियो बेटर मिलता है, कलर वगैरह काफ़ी विविड मिल जाते हैं।
एक और सिल्वर ग्रे कलर की स्क्रीन आती है इस टाइप की, ये काफ़ी सॉफ्ट होती है, तो ये भी काफ़ी अच्छी Picture Quality दिखाती है। और एक्चुअल में ये फिक्स फ्रेम में इसको मोस्टली बनाया जाता है, मोटराइज में भी बनाया जा सकता है, लेकिन फिक्स फ्रेम अगर है तो उसमें ये बेटर पिक्चर दिखाती है। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। अगर आपने पहली बार हमारे चैनल पे विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं फ्रेंड किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।